वल्कम टू एग्री सिल्वी, आज का हमारा टॉपिक है लिलियम, जिसे कमनली लिली कहा जाता है, इससे पहले हमारा क्राइस अंथेमम का वीडियो और अंतुरियम का वीडियो आ चुका है, अगर आपने उसको नहीं देखा है, डेस्क्रिशन बॉक्स में लिंक दिया गया है, चकर उसे क्लिक कीजिए और पहले उसे देखिए, क्योंकि हम एक को दुसरे के साथ कंपेर करके पढ़ रहे हैं, So that हमको याद रखने के लिए इजी होगा, इसलिए पहले क्राइस अंतुरियम का देखिए, उसके बाद लिली का देखिए, आपको पूरी तरह समझ में आ गया होगा, ये क्लास DDA-SO के लिए उस्चर की क्रुद है, और DDA-SO के अलाबा AFO के लिए, ICR, JRF के लिए, जो लग हर्टी कल्चर स्पेशाल लग के ICR, JRF दे रहे हैं, उनके लिए बहत ही फाइदमन देने वादा है, चलिए शुरू करते हैं, अमरे लिली का बहुत सारे वेराइटी है, और इतना सारा वेराइटी को तीन तरह डिवाइड किया गया है, फर्स्ट वान इज एसियाटिक हाइब्रीड, सेकंड वान इज ओरियेंटल हाइब्रीड, और थार वान इज इस्टन लिली, इसमें से ओजेंटल हाइब्रीड बहुत इंपूटांड है, और एसियाटिक हाइब्रीड, दोज हाइब्रीड, जो की एसियाटिक रिजन में बहुत ही पॉपुलर है, जैसे की ड्रीम लैंड हो गया, बुनेलो हो गया, नोभोना हो गया, और ये सब चीज आपको याद लाखरीजिये, बिकाज दोजर एग्जमिनर चैस, और बहुत ही बार ये एग्जमें आ चुका है, जैसे की भीवाल्ड हो गया, पिंक कलर का लिली, ब्लाकाउट हो गया, इप रेट कलर, यू शुर्ड रमेंबर इस, और जेकंड और इस और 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 औ जैसे की दोल्ड नू रिंग और और इसे काल और मिल्ली नुटर स्बूलीयों लिली ना फिलीओ विष्णक्ता को सब कि गाराईट काहीं हो इस अवाली खिये, तंड हो सब सुनुन ऑप्ते पार और तर और पार द candidates सब टर दो, इस सुन. अशुर्स काह पिलिलियम है बीच् अगर हम compare करें इसको crysanthemum के साथ, crysanthemum का around 20 to 28 degree Celsius था, इसका मतलब crysanthemum ज्यादा hot area में हो सकता है, आज compare to lily, लिली का climatic temperature crysanthemum से थोड़ा सा निचे रहेगा, और उसका soil pH को भी नजर डालते हैं, 5.5 to 6.5, यह सिमिलाल है अन्थुरियम के साथ, लिली और अन्थुरियम र्रूरियम का can be grown in same soil pH, इसलिए मैं आपको पहले से बताया कि आप पहले crysanthemum का देखिये, उसके बाद लिली का देखिये, So that we can correlate easily and we can remember easily. Okay, then propagation में आते हैं. लिली का propagation mainly bulb के थुरू होता है and dormancy break करने के लिए लिली को 2 degree Celsius से 5 degree Celsius तक cold storage period में 6 week के लिए रखा जाता है तक कि dormancy break होता है और bulb को can be stored up to minus 2 degree Celsius मत बहुत ही चील है और spacing को जरा देखिये 20 x 15 cm, 15 x 15 cm and 15 x 10 cm मतलब ये भी क्राइशंत्यमम से बहुत ही लेस है क्राइशंत्यमम में 30 x 30 cm था मतलब ये नियरली अप्टु हाफ है So लिली का spacing क्राइशंत्यमम का spacing का हाफ है You should remember this ये एक बहुत ही अच्छा picture है बहुत सारे confusion यही से आपका clear हो जाएगा ये देखिए 3 week old bulbs कैसे दिखता है और 3 week old bulbs से अगर हम 8 week की forward moment करें तो फिर वो हो जाता है fully grown लिली मतलब इससे अगर मैं पुछू आपको की लिली का growth period कितना है तो आप मुझे बता सकते हैं लिली का growth period ये 3 week plus 8 week मतलब आराउंड 10 to 11 week होता है तो लिली एक fully grown करने के लिए एक mature stage में आने के लिए टोटाल 11 week उसे लगता है अगर आपने DDA-SO का सिलाबस देखे है तो फिर आपको पता होगा कि plant protection of different flowering plants भाँपे है आपको ज्यादा फोकस करना चाहिए plant protection पे और plant protection में ज्यानरली pest and disease आता है तो first we go for pest there are three types of insects आ देया aphids, mites and thrips जैसे कि आपको पता है हाम अलड़ी पडचुके है in chrysanthemum in anthurium aphids and thrips बोद है sap sucking pest and aphids का order है miptera thrips का order है thysanoptera और यहाम पह एक है माइड्स माइड्स यहां लिली में बहुत ही ज्यादा पाया जाता है और इसका ओडर है अस्टिगमाटा और यह एक अच्छा वाला पी के आप देख सकते हैं इसमें दिखा गया है आप फिर्स कैसे लिली प्लांट को ड्यामेज करते हैं और आपको कुछ पेस्टिसाइड्स का नाम भी याद रख लेना चाहिए जैसे कि हाम क्राइचांत्रमम में अंथूरियम में पड़े हैं वो स्प्रे वेटेबुल सल्फर हो गया डाई मित्वेट हो गया और यहां पे एक नया है इमिटक्रोफिट और इमिटक्रोफिट स्पे इसका इतना सा आपका काफी है डिजीज में हम आते हैं इन डिजीज पहले तो ग्रे मुल्ड आपको थोड़ा सा जानकारी दे देता हूं ग्रे मुल्ड के बारे में ग्रे मुल्ड एक टाइप का फंगस होता है जो फंगस का जिनस होता है बुटिटिस और यह क्या होता है य यह generally wine grapes हो गया, जिसका vine है, मतलब जैसे कि grapes हो गया, जैसे कि other climber plant हो गया, जिसका vine है, उसे यह बहुत ही ज़्यादा अफेक्ट करता है, और यह viticulture में बहुत ही study किया जाता है, viticulture मतलब जो vine का culture होता है, और उसके बाद आगया bulb scale rot, इसके बारे में भी थोड़ा जानकारी में दे देता हूँ, यह एक बहुत ही dangerous disease है, जिसमें क्या होता है ना, वो जो bulb अंदर होता है, वो विखड जाता है, मतलब scales detach at the basal plate, and balls often fall to pieces after digging, root rot and root rot बहुत ही severe infection है, और इसको जो fungus करता है, उसको हम fugarium crown rot भी बोलते हैं, और यह बहुत ही ज्यादा damage करता है, मतलब पूरी तरीके से lily plant को खतम कर देता है, उसके बाद आता है butetis blight, यह भी एक टाइप का fungus attack है, और यह कुछ तक similar है grey mold के साथ, मतलब dark brown spot on leaves, और यह सब को control करने के लिए, हमको यह सारे chemicals चाहिए, तो फिर कुछ important chemicals के बारे में बता देता हूं, और उसका आपको emulsified concentration, और grams, और दो सब remember करना है, जिनेम हो गया, जिनेम एक जिंग compound है, और यह भाती अच्छा fungicide माना जाता है, grey mold को control करने के लिए, उस तरह carbon dagine हो गया, metal axle हो गया, और यह सब आपको थोड़ा थोड़ा याद रख रहेना चाहिए, harvest के बात करते हैं, harvest कब किया जाता है, जब color breaking stage आता है, but it is not open, अगर हम cry syndrome की बात करें, तो फिर बहां पे भी same condition था, 75-100% opening stage में हम harvest काते हैं, क्योंकि वो market demand है, यहां पर भी पूरे open होने से पहले हमको harvest करना चाहिए, जो कि market में बहुत ज़्यादा demand है, आप देख सकते हैं यह picture में, harvesting stage with one board, यह perfect stage है harvest करने के लिए, अगर हम deviation की बात करें, मैंने पहले भी बता चुका हूँ आपको, कि यह around 11 weeks लेता है, इसका growth period, अगर asiatic hybrid की बात करें, जैसे की dreamland हो गया asiatic hybrid, बहुत ही famous hybrid है, इसको 8 से 10 weeks लगता है, और अगर oriental hybrid हो गया, oriental hybrid में एक गेजट आता है, बहुत ही examiner choice variety, उसका आप याद लख लिजे, इसका duration है 14 to 16 weeks, और yield, और इसका yield around 30 to 40 flower stem per meter square, यहाँ पे नोट करो, meter square में है, पेले वाले हम जब क्राइशन दम्मा में पढ़े थे, बहु हेक्टर में था, यहाँ पे meter square में calculate हो था है, फाइनाली, दो MCQ कोस्चिन, फास्ट वान इज, स्टार्ट गेजर भेराइटी, इज़े भेराइटी अप विच लिली, आप आंसर दनी कोस्चिस कीजिए, और सेकेंड वान इज, लिली प्रोपागेटेड थू, यह थोड़ा हटके है, आपको यह दो कोस्चिन देने का मतल मतलब आको पता चल सके कौन सा लेबल का कोस्चिन आता है एक्जामिनर में, इसी तरह आप प्रिपेर कर सकते हैं, एक बार इसको रिविजन कर लीजिए, मेरे को लगता है आप यह दोनों कोस्चिन आशानी से दे सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बाद नहीं है, you can answer it, तो फिर क्या की आजका Лेक्चर एही पर समाप्त करते हैं, आशा करता हूँ, आप सब अच्छे होंगे, और प्लीज लाइक और शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, इफ यू शेयर और सब्सक्राइब, आप और सब्सक्राइब कीजिए, इसी तरह हम DDA SO के एक्जाम तक सारे के सारे सिलाबस कभर कर लेंगे ओके अल दा बेस्ट फर एक्जाम थैंक यू